क्या आप भी जानना चाहते हैं बेकरी का राज? आखिर बेकरी का केक इतना सॉफ्ट और स्पंजी क्यों होता है? हम घर पे जो केक बनाते हैं वो इतना सॉफ्ट नहीं होता। आखिर बेकरी में ऐसा क्या डालते हैं, किस चीज़ की वजह से केक इतना सॉफ्ट होता है? क्या आप भी इस क्वेश्चन का आंसर चाहते हैं तो फिर इस वीडियो में बने रहें, लास्ट तक देखें वीडियो को। Hello friends, welcome my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आज मैं आपको बताऊंगी आखिर बेकरी में ऐसा क्या यूज़ होता है जिसकी वजह से उनका केक इतना सॉफ्ट और स्पंजी होता है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। ये है वो राज जो आप देख रहे हैं, ये केक प्रीमिक्स है। जो बेकरी में केक बनता है इसी प्रीमिक्स से बनता है। हम जब घर में केक बनाते हैं वो मैदा, शुगर सब मिक्स करके बनाते हैं, पर बेकरी में जो केक बनता है इस मिक्स पाउडर से बनता है। इसमें सारा चीज़ पहले से मिक्स होकर आता है और जब इसका केक बनाया जाता है तो ये बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी होता है। इसे केक प्रीमिक्स कहते हैं। ये वनीला का प्रीमिक्स है। इसी तरह चॉकलेट का भी अलग से प्रीमिक्स आता है। इसी से केक बनाया जाता है बेकरी में। जो होम बेकर्स होते हैं वो भी इसी प्रीमिक्स का ही यूज़ करते हैं। सभी जगह केक इसी प्रीमिक्स से ही बनाया जाता है। तो आज मैं आपको इसी प्रीमिक्स से ही केक बनाना बताऊंगी। तो चलिए बनाते हैं केक को। ये जो कप है ये मेजरिंग कप है, इसी से ही मेजर करके हम केक बनाएंगे। अगर आप केक के सारे इंग्रेडिएंट्स इस कप से मेजर करेंगे तो आपका केक बहुत ही अच्छा बनेगा। वन कप और वन फोर्थ कप प्रीमिक्स ले लेंगे वनीला का। वन फोर्थ कप से भी थोड़ा कम तेल लेंगे। तेल हमेशा रिफाइन का यूज़ करें। प्रीमिक्स से जब केक बनाते हैं तो तेल थोड़ा कम ही यूज़ होता है। वन कप पानी लेंगे और थोड़ा थोड़ा सा ही डालकर मिलाते जाएंगे। आप पानी के जगह दूध भी ले सकते हैं, मैं अभी पानी यूज़ कर रही हूँ। अच्छे से मिलाएं और धीरे धीरे पानी डालते जाएं। केक प्रीमिक्स में पानी का ज़्यादा यूज़ होता है। इसमें जैसे जैसे पानी डालते हैं ये और गाढ़ा होते जाता है, पानी सोखते जाता है। जबकि हम घर पे जो मैदे का केक बनाते हैं उसमें कम मात्रा में पानी यूज़ होता है। पहले लिया हुआ पानी पूरा यूज़ हो गया। ये सेकंड कप पानी है, इसे भी थोड़ा थोड़ा डालेंगे और मिलाते जाएंगे। केक बैटर अब तैयार हो गया है। देखिए सेकेंड कप का पानी इतना ही यूज़ हुआ है, बाकी पूरा बच गया है। केक टिन ले लें, उसमें तेल डालकर चारों तरफ अच्छे से फैला लें और उसमें केक का बैटर डालें। केक टिन को अच्छे से टैप कर लें जिस तरह से मैं कर रही हूँ। इसमें जो भी एयर बबल्स होंगे वो बाहर निकल जाएंगे, जिससे केक अच्छा बनेगा। गैस पर बड़ा सा बर्तन या पतीला रखें जिसमें आपको केक बनाना है। उसमें एक स्टैंड रखें, ऐसा ही स्टैंड रखें पतला सा, कोई कटोरी ना रखें। अगर आप कटोरी रखेंगे तो बीच में केक जल्दी नहीं पकेगा।
ऊपर से ढक दें और 40 मिनट तक पकने दें। बीच में एक बार भी ढक्कन खोलकर बिल्कुल ना देखें। ऐसा करेंगे तो उसमें का जो हीट है वो बाहर निकल जाएगा और केक फूलेगा नहीं। 40 मिनट के बाद ढक्कन निकालें और एक चाकू लें, केक के बीच में डालें और देखें अगर चाकू में केक चिपका हुआ है तो पाँच दस मिनट और ढककर केक को पका लें। अगर चाकू बिल्कुल साफ़ है तो केक को बाहर निकालें, पहले ठंडा कर लें, उसके बाद ही काटें। मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं जो भी नया वीडियो बनाऊं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उसे देख सकें। Bye friends.